लो गाइज वेल्कम टू मैं चैनल गुड मॉर्णिंग और आज मैं आपके लिए लाया हूँ निव व्लॉग जैसे कि मैंने आपको कहा था निव व्लॉग में लाने वाला हूँ जल से जल और मैं ला चुका हूँ निव व्लॉग तो फिर आज हम जाने वाले हैं शीव मंदिर जो की है मलंगड में जो की शायद ही किसको पता होगा और बहुत लोग को नहीं पता है बहुत लोग को पता है तो हम अभी चलते हैं शीव मंदिर तो चलिएगा चले हमारे साथ प्रेड़ी हो चुके थे लेकिन यह बारिश आ सकते हैं तो हम थोड़ा बारिश का वेट कर लेते हैं आप देख सकते हैं का यह मेरे घर के बाहर का आप देख सकते हैं तो फाइनली हम निकलते हैं मलंगड के लिए हम निकल गए है मलंगड के लिए बिना किसी देरी के और काफी शांदर यहां का भी विए है आप देख सकते हैं क्या मौसम है बहुत नास देखते हैं हो फाइनली हम पोच चिक एह խेंगड गाउ में यह गाउ को देखे मुंसी अपना गाउ याद आ आगया इस आगए यह रास्ता जाता है मंदिर के लिए श्रुम मंदिर के लिए जाता है यह रास्ता और काफी प्यारा रास्ता बनाया इन्होंने भले छोटा है रास्ता लेकिन काफी अच्छा रास्ता है देख सकते हैं आप इस बगल या उस बगल चारो बगल हर्याली हर्याली है इदम कनेक्टेड फील हो रहा है यहां पे भूज्वां है डा जवाब सो फाइठलनी हम अपहुच चुके हैं मंदिर आप देख सकते हैं मंदिर काफी लाजवाब मंदिरे बहुत बढ़िया बहुत यह रहा हमारा शीव मंदिर चलते हैं हम मंदिर में और आप देख सकते हैं शीव मंदिर यह हमारे भोले बाबा और यह काफी शांदार मंदिर बनाया है इनोंने आप देख सकते है बहुत बढ़िया यह मंदिर के बाहर का वियू है आप देख सकते है यहाँ पे बैठने के लिए भी जगा बनाया गया है आप बैठ सकते है और बैठने के बाद आप अदम सुकून से बैठ सकते है काफी शौन जगा है यह काफी प्यारा जगा है और यह सो गाइस मैंने फाइनली दर्शन कर लिया श्रीम मंदिर का और जो मेरा एक्सपेरियंस एक काफी मुझे बहुत ही अच्छा लगा और बिल्कुल पॉजिटिव फील आया तो इसी के साथ हम वीडियो को एंड करते हैं और एक बहुत चीज वीडियो को आप लाइक करो शेयर कर और सब्सक्राइब कर और बैल आइकन को दबाना ना भूलिएगा तो इसी के साथ हम वीडियो को करते हैं समप और बिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में